नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Themepack एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि Themepack एप्लीकेशन क्या है और इसे कैसे यूज कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस जहाँ पर आपको Themepack एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो गाइस जहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है और गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको Themepack एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सेवेंटी वन टी रिव्यू देखने को मिल जाती है, ट्वेल्व प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है, फिफ्टी लाख प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है और इस एप्लीकेशन को फोर पॉइंट वन स्टार मिले हुए हैं। इसके बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन के अलग अलग फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गाइस जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको Themepack एप्लीकेशन को ओपन करना है। Themepack एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस जहाँ पर आपको कंटिन्यू टू ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू टू ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है और गाइस जहाँ पर आपको एक्सेप्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग थीम देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी थीम को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं उस थीम को अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। और गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऊपर की ओर अलग अलग कैटेगरी में थीम देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी कैटेगरी का थीम अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं उस कैटेगरी के थीम को अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग कैटेगरी वाइज कई सारे थीम देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मैं इस थीम को अपने मोबाइल में यूज़ करके आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर मैं इस थीम के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। इस थीम के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इस थीम को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको गेट थीम के ऑप्शन पर क्लिक करना है। गेट थीम के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको गेट ऑल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको 50 कॉइन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
यहाँ पर आप इस थीम को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको 50 कॉइन लगेंगे। और गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप फ्री में इस थीम को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको फ्री विद एड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप इस थीम को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको फ्री में ऐड को वॉच करना पड़ेगा। ऐड को वॉच करने के बाद गाइस यहाँ पर आप इस थीम को अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं फ्री विद एड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। फ्री विथ ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस ऐड को पूरा वॉच करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एरो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। एरो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो गई जहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सेट वॉलपेपर होम स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सेट वॉलपेपर लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सेट वॉलपेपर ऑल स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर मैं होम स्क्रीन पर यूज़ करना चाहता हूँ तो गई जहाँ पर मैं सेट वॉलपेपर होम स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। सेट वॉलपेपर होम स्क्रीन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है। इस साइड को यहाँ पर आपको कट करना है। कट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एरो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। एरो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर थीम अपने मोबाइल में यूज हो चुका है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सेटअप सक्सेसफुली का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बैक आने बैक आने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर होम स्क्रीन पर थीम सेट हो चुका है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप होम स्क्रीन पर थीम को सेट कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Themepack एप्लीकेशन के माध्यम से जिस भी थीम को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं उस थीम को अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। तो गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको Themepack एप्लीकेशन को ओपन करना है। Themepack एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Themepack एप्लीकेशन ओपन हो रही है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको आइकन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप आइकन को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लोडिंग हो रही है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे आइकॉन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको अलग अलग कैटेगरी वाइज कई सारे आइकॉन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी आइकॉन को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं उस आइकॉन को अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। तो गई जहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे आइकॉन देखने को मिल जाते हैं। तो गई जहाँ पर मैं नियॉन वाले आइकॉन को अपने मोबाइल में यूज़ करके आपको दिखा देता हूँ। तो गई जहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग आइकॉन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस पे आइकॉन को चेंज करना चाहते हैं, जिस पे आइकॉन को यूज़ करना चाहते हैं उस आइकॉन को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं यूट्यूब के आइकॉन को यूज़ करके आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आपको अनलॉक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अनलॉक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको एक एड्स होगी, इस ऐड को यहाँ पर आपको पूरा वॉच करना है। ऐड को पूरा वॉच करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आइकॉन चेंज हो जाएगा। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना है। वेट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्रॉस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्रॉस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर यूट्यूब का आइकॉन चेंज हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर मैं फ़िलहाल यूट्यूब के आइकॉन को चेंज नहीं करना चाहता। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप आइकॉन को चेंज कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप जिस भी आइकॉन को चेंज करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको अनलॉक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अनलॉक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको एक एड शो होगी, इस ऐड को यहाँ पर आपको पूरा वॉच करना है। ऐड को पूरा वॉच करने के बाद गाइस यहाँ पर आप जिस भी आइकॉन को चेंज करना चाहते हैं उस आइकॉन को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको कट करना है। ऐड को कट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्रॉस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको विजेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग क्लॉक देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस भी क्लॉक को अपने मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं उस क्लॉक को अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। और गाइस यहाँ पर आपको ऊपर की और कई सारी कैटेगरी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस भी कैटेगरी वाइज क्लॉक को यूज़ करना चाहते हैं उस कैटेगरी वाइज क्लॉक को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको माइन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको कई सारे अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी ऑप्शन को यूज़ करना चाहते हैं उस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको प्राइवेसी पॉलिसी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टर्म ऑफ सर्विस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सब्सक्रिप्शन मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, अबाउट अस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और गाइस यहाँ पर आपको अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Themepack एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें comment करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।